फाइटोजियोग्राफी वातावरणीय परिदृश्य में पादप प्रजातियों के भौगोलिक वितरण का अध्ययन करता है तथा पारिस्थितिकी पर उनके प्रभावों की विवेचना करता है। यह जैवभौगोलिक विचारधारा के अंतर्गत आता है, जिसके प्रणेता प्रोफेसर हमबोल्ट माने जाते हैं, जिन्होंने मात्रात्मक उपागम की विवेचना किया। प्रोफेसर अल्फ्रेड वालेस के दक्षिण पूर्वी प्रजाति विभाजन रेखा सिद्धांत एवं इनके सहगामी सिद्धांत विशिष्ट तौर पर पादप भूगोल की पहचान है। वहीं जियोबोटानी जिसके प्रणेता प्रोफेसर अगस्त ग्रीसबाख रहे,जिन्होंने इसका नामकरण सन् 1866 में किया, जो प्रमुख रूप से भौगोलिक प्रभामण्डलीय प्रभाव पादपों पर व्यक्त करता है। कार्बन उत्सर्जन स्तर का विनियमन होता है जिसे कार्बन क्रेडिट कहते हैं। उत्सर्जन व्यापार टन कार्बन समतुल्यांक अनुसार अधिक उत्सर्जन करने वाले सत्व कम उत्सर्जन करने वाले से क्रय विक्रय हरितगृह गैसों के संभाव्यता हेतु व्यापार करते हैं, जिसे उत्सर्जन सौदा इमीशन ट्रेडिंग कहते हैं, तथा समायोजन व्यापार ऑफसेट ट्रेडिंग सत्वों को अविकसित सत्वों के परियोजना निवेश को बाध्य करती है ताकि अपने उत्सर्जन स्तर को नियमावली अनुसार प्रदर्शित कर सकें। सन 2023 के कार्बन मूल्यांकन आत्मबल में कार्बन समतुल्य ग्यारह दशमलव छह छह गीगा टन रहे, जो 23 परसेंट वैश्विक ग्रीनहाउस गैस का प्रतिनिधित्व करते हैं। कैप एंड ट्रेड पहल व्यक्तिगत संस्थाओं को उत्सर्जित व्यापार कीमत तय की स्वतंत्रता प्रदान करते हैं, जो रीजन ग्रीनहाउस गैस इनिशिएटिव के मानक अनुसार प्रतिबद्ध पाए जाते हैं। ज्ञातव्य है कि कार्बन उत्सर्जन स्तर का विनियमन होता है, जिसे कार्बन क्रेडिट कहा जाता है। कम उत्सर्जन स्वच्छ विकास तंत्र के सौजन्य से औद्योगिकरण को बढ़ावा देता है। पादप द्वारा प्रदूषण निम्नीकरण प्रक्रिया। फाइटोस्टेबिलाइजेशन पादप प्रदूषकों को अपने जड़, तना एवं पत्तियों द्वारा संग्रहण करते हैं। फाइटोनिष्कर्षण प्रदूषकों को अवशोषित कर परिष्कृत किया जाता है। ट्रांसलोकेशन पादप एवं जैव मृदा से विषाक्त पदार्थों को कम विषाक्त में बदलते हैं। फाइटोडिग्रेडेशन स्वयं के जैव रसों द्वारा पौधे बैक्टीरिया को जड़ स्तर क्षेत्रों में गमन कराते हैं, जहां विषाक्त पदार्थ निम्नकृत हो जाते हैं या संग्रहित हो जाते हैं। फाइटोवोलेटिलाइजेशन पादप एवं जैव मृदा से विषाक्त वायु पदार्थों को कम विषाक्त वायु गैसीय पदार्थ में बदलते हैं।